तो अभी हमें सब्जेक से बात करेंगे किस तरह आपकी अर्ट साथ लेवल पे जाकर व्यू चाड़ पे लिग करके चीजों को जो है ग्राफ लेवल पर समझना है ना फिर उसके बाद आप जाते हो देमोग्राफिक पर करते हैं यह परफॉर्मेंस देखते हैं अब डेमोग्राफिक्स पे क्लिक करते हैं तो डेमोग्राफिक पर आपको यहीं पर कापी सारी चीजे समझ में आ जाएंगी कि भाई देखो सबसे पहले वुमेन 26% 32% इधर colors देख लो green color reach का है और blue Color results का है तो यहां पर आप देखो के green color जो है reach का है तो इधर all men तो यहां पर थोड़ा सा आपके दिमाग को आपको pause करना पड़ेगा है और यहां पर देखो सबसे ज्यादा रीच अगर आप नोट करो 45 to 54 वाली है और सबसे ज्यादा ब्लू कलर की लाइन इंगेजमेंट की है इंगेजमेंट भी 45 to 50 वाला है इंगेजमेंट ग्रीन के लाइन जब बार बार इन चीजों को आप रट जाएगा के ब्लू कलर की लाइन का इसी है तो यहां पर आप देखो कि भई प्लेसमेंट में Facebook का प्लेसमेंट आप रॉन कर ना है तो इधर आप नोट कर सकते हो कि दूसरे प्लेसमेंट कॉन से हैं Facebook में ओडियन नेटवर्क एक Placement है Instagram एक Placement है Messenger एक Placement है लेकिन यह आप रनी नहीं कर रहे हो moving forward जब आप advanced user हो जाओगे तो आप instagram पे अलग से run करोगे messenger पे अलग से run करोगे जिसे currently अभी सबसे ज्यादा super cheapest traffic source अभी कुछ चल रहा है as per gary winner चक तो वो placement चल रहा है facebook story ads, messenger story ads or instagram story ads सबसे ज्यादा cheapest traffic source है because recently facebook न उसको start कर रहा है स्टोरी पर लोग जदा इंट्रस्टीड है हाँ story story देखने में लोग मतलब वो बहुत cheap है traffic source उसकी costing बहुत cheap रखी है because अभी अभी तो stories आई है right तो यह जो बड़े-बड़े marketers है आप note करोगे कि बड़े-बड़े marketers की ads आपको ज्यादा तर या तो इंस्टाग्राम स्टोरी पर चलती भी नजर आईगी या Facebook या Messenger स्टोरी पर चलती भी नजर आईगी यह जो बड़े-बड़े marketers है यह कभी भी महेंगी ads नहीं रन करते हैं यह सबसे स्यादा सस्ती ads रन करते हैं and because I am connected with the top marketers यह सब अंदर की बात है मुझे पता रहते हैं इंटर्नल इंसाइट्स अब डिलिवेरी पर हम जाते हैं तो डिलिवेरी पर अविलेबल फोर रीच इन फ्रीक्वेंसी ad sets है ना इसका मतलब जब आप रीच की कोई campaign करते हो या frequency ad sets करते हो तब यह चीज़े आती है रीच में दिखेंगे आपको चीज़े ठीक है तो यह हो गया हमारी subject एक overview